वेलकम एवरिवन तो आज हम लोग बेसिकली जो कुछ डेफिनिशन्स हैं फ्री बॉडी डाइग्राम, बोज नोटेशन्स और फ्री फोर्स डाइग्राम इनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं बेसिकली हम यह जानेंगे इनकी फूरी डेफिनिशन के बारे में और ये होते क्या हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत सारा confusion है और इन बहुत सारी book में अलग-अलग तरीके से ये दिया गया हो और बच्चों को इस समझ में नहीं आता तो बस इस video को देखने की जरूत पड़ेगी इसके अलावा आपको इनके definition के लिए कहीं जाने की ज़रूत नहीं है ठीक है free body diagram को हम लोग space diagram भी बोलते है ठीक है space diagram और इसको हम position diagram भी बोलते है ठीक है position diagram both notation notation करने का एक तरीका है ठीक है और force diagram को हम vector diagram भी बोलते है अब ये होते क्या क्या है ठीक है तो ध्यान से देखिए space diagram मैंने definition लिख ली है लिख दी है और आप लोग screen shot ले लेना या फिर description में telegram link का telegram का link है वहाँ से जाकर इसको download कर लेना ये पूरा PDF वहाँ मिल जाएगा space diagram का मतलब क्या होता है it means the construction of a diagram showing the various force or load along with their magnitude and line of action इसका मतलब ये है इसी को हम free body diagram भी बोलते हैं और इसी को हम position diagram भी बोलते हैं ठीक है मैंने पहली बता दिया था free body diagram का मतलब ये होता है कि एक ऐसा diagram हमको construction करना है जिसमें force अगर force लग रहा है तो force अगर load लग रहा है तो load with magnitude कितना force लग रहा है और किस और लग रहा है ये तीनों चीजें जिस figure में हमें दिख रही हो उसी को हम बोलते हैं free body diagram जैसे मान के चलो कि आपके पास ये एक triangle है आपके पास ये एक triangle है जिसमें इधर की ओर जिसमें इधर की ओर 130 newton का load लग रहा है जिसमें इधर की ओर 100 newton का load लग रहा है और जिसमें इधर की ओर 50 newton का load लग रहा है तो ये जो diagram है कैसा diagram जो ये चीज शो कर रहा है कि force कितना कितना लग रहा है कहां कहां लग रहा है तो ये कहलाएगा उसका space diagram this is the space diagram of any figure किसी भी figure का ये space diagram है कि अगर ये question मैं भी आगे करवाऊंगा भी इसको बहुत अच्छे समझाने के लिए तो space diagram क्या होता है जिसमें उस diagram का magnitude और line of action दिखे उस force का कि force लग रहे हैं और उनका diagram magnitude मतलब कितना लग रहा है line of action मतलब किधर की ओर लग रहे हैं वो अगर कहीं पर रिखता है that is called free body diagram या space diagram ठीक है तो ये होता है free body diagram दूसरा होता है बोज notation notation मतलब दिखाने का तरीका तो all the forces in the space diagram are named by using the Bose notation तो कोई भी अगर हम force कोई भी हम एक diagram बनाते हैं तो उसमें जो भी दिखाने के तरीके होते हैं उनको हम Bose notation ही बोलते हैं ठीक है अब जैसे मान के चलो कि इस line को मैं आगे बढ़ा दूँ इस line को इधर मैं आगे बढ़ा दूँ और इस line को मैं इधर आगे बढ़ा दूँ ठीक है F1, F2, F3 कुछ भी हो सकते हैं 100 N, 150 N कुछ भी तो क्या बोल रहा है कि it is a convenient method in which every force or load is named by two capital letters ये A, B, C जो हमने डालें वो capital letters हैं लेकिन क्या बोल रहा है every force is named by two capital letters placed on either side of the space diagram इसका मतलब है इसके कहने का मतलब ये है कि अगर मैं F1 को लिखना चाहता हूँ तो मैं क्या लिखूंगा बोज notation में F1 कहाँ A और C से लगा हुआ है तो F1 को मैं A, C लिखूंगा F2, F2 किसे लगा हुआ है? A और B से लिखा हुआ है तो A, B लिखूंगा और F3 को मैं क्या लिखूंगा? B, C क्या बोला? It is a convenient method which every force is named by two capital letters placed on its either sides of the space diagram Space diagram के जो दोनों साइट जो होंगे जैसे F2 के दोनों साइट A और B है F1 के A और C है F3 के C और B है तो इसको हम बोलते हैं Bose Notation समझ में आया कि तरीका क्या है Bose Notation का? कहना क्या चाह रहे हो? समझ गए होगे? बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है तो ये एक तरीका है दिखाने का तरीका है Basically Next जो vector diagram होता है या फिर इसी को हम force diagram कहते है इसका मतलब क्या है It means the construction of a diagram starting from a convenient point and then go on adding all the forces vectorially one by one keeping in view the direction of the forces कि हमको क्या करना है कि कोई question दिया हुआ है तो obvious सी बात है किसी convenient point से start करना है convenient point का मतलब क्या होता है अब obvious सी बात है मैं जो ये लिख रहा हूँ कहीं पर convenient जगा पर लिख रहा हूँ मैं ऐसी जगा तो नहीं लिख रहा हूँ कि मेरे photo के पीछे छिप जाए अब मुझे 100 किलो न्यूटन इधर की और दिखाना है तो मैं या पोने से इधर की और थोड़न दिखाना है कि वो बन ही ना पाए वो जगा ही न बन पाए तो convenient points से start करना है और vectorially जोडते जाना है vectorially मतलब अगर 30 degree पर है 40 degree पर है तो वैसे हमको आगे बढ़ाते जाना है ठीक है to some suitable scale किसी एक suitable scale में suitable scale का मतलब क्या होता है कि जैसे आपका map है इंडिया का map आपने घरों में देखा होगा आप अभी mobile में search करोगे तो mobile में भी इंडिया का map आ जाएगा तो इंडिया इतना छोटा तो है नहीं न इंडिया तो पूरा country तो उसको किसी suitable scale में छोटा कर दिया गया है तो that is called suitable scale suitable मतलब suitable का मतलब हमारे page के बराबर यह हमारी copy के बराबर तो हम उस बड़े diagram को छोटे में उतारने के लिए के scale का use करते है that is suitable scale now the closing side of the polygon taken in a opposite order will give the magnitude of the resultant force and its direction तो जब हम बनाते हुए चले जाएंगे आगे की ओर तो जो उसका closing side होगा मतलब अगर तीन force हैं तो एक, दो, तीन अगर force है तो चौती side जो खुली रहे गई वो closing side होगी वो उस polygon को बंद करने वाली side होगी और वही उसका resultant और magnitude होगा यह मैं क्या बोल रहा हूँ मैं भी समझाता हूँ यह रहा एक question a particle is act upon by three forces equal to 50 newton, 100 newton and 130 newton along the three sides of a equilateral triangle taken in order find the graphically the magnitude and the direction of the resultant force क्या बोल रहा है कि equilateral triangle है equilateral triangle का मतलब भाई सब क्या होता है कि जिसके सारे angles बड़ाबर हूँ ठीक है यह आरे यह बना एक equilateral triangle ठीक है equilateral triangle मतलब यह भी 60 degree 60 degree 60 degree क्या लिखा है कि इस इस ए बी and C ठीक और पचास newton तो इस इस 50 newton इस इस 100 newton इस इस 150 newton ठीक है यही दिया हुआ है यह जो diagram मैंने बनाया क्या पढ़के तो यह diagram बना है space diagram this is called space diagram या फिर इसी को हम बोलेंगे free body इसमें मैंने क्या क्या दिखाया है direction force और direct force किस direction में लग रहा है और कितना लग रहा है ठीक है तो यह हो गया free body diagram अब क्या बोल रहा है find the graphically the magnitude अब मैंने यह जो diagram अभी आपको बता है कि हमको क्या करना है convenient starting from a convenient point and adding the forces vectorially keeping in view the direction of the forces some suitable scale अब देखो 50 newton 100 और 150 तो start करते हैं मैंने क्या बोला कि मैंने यह start किया 50 को मैंने माना 5 cm तो मैंने यहां से यह 5 cm की line खीच दी और मैंने बोल दिया यह है 50 50 newton को मैंने 5 cm मान लिया 100 newton को मैंने 10 cm मान लिया और 150 newton को मैंने 15 cm मान लिया अब मैं उसी हिसाब से अब देखो 50 का यह हुआ अब यहां से 60 degree के angle पर मैंने एक line खीची 10 cm ठीक है यह गई 10 cm की line 60 की और यह क्या है 100 चूँकि यह इसी दिशा में था इसलिए मैं 3 का निसान भी लगा देता हूँ ठीक है अब फिर क्या था मैंने क्या बोला कि यहां से फिर 60 degree के angle पर एक और line खीची 130 है ना तो 130 मतलब 130 ठीक है 130 तो 13 cm तो यहां से यह रही 13 cm के line यह रहा इधर की और अब यह डाइग्राम कुछ ऐसा बना तो मैंने क्या बोला था फिर से उसी डाइग्राम now the closing side of the polygon taken in opposite order order का मतलब क्या होता है यह इधर गया यह इधर गया और यह इधर गया यह कहला आता है order में एक order में गया opposite order मतलब इसका उल्टा तो अगर मैं अगर मैं उल्टा मतलब यहां से इधर की और तो यह order अगर चलता तो इधर की और मैं तीर का निसान लगाऊं तो यह order हो जाएगा लेकिन मैंने क्या बोला opposite order मतलब इधर की और अब आपको क्या करना है यह जो line है इसको आप नाप लोगे कैसे नाप होगे scale रखके तो आप नाप लोगे तो यही जो होगा this is the magnitude और कितने angle पर होगा यह angle नाप लेना this angle is the direction कि जैसे यह 60 degree है यह भी 60 degree है तो यह कितना हुआ that is also और यह जो diagram मैंने बनाया इसी को मैं बोलूँगा vector diagram और यही मैंने आपको इस definition में समझाया है कि क्या है it means the construction of a diagram starting from a convenient point and then go adding all the forces vectorially सबको जोडते हुए चले जाना है vectorially keeping in view in the direction of the forces direction of forces को दिमाग में रखके for a suitable scale किसी एक suitable scale में now the closing side of the polygon taken in opposite order इस polygon का closing side d point खुला न रह जाए तो d और a को मिलाने वाली closing side opposite order will give the magnitude and the resultant of the forces and its direction simple तो ये स्तारे definition हो गए आपको I think समझ में भी आ गए होंगे कोई आपको कठिन हैं भी नहीं definition आपको समझ में आ गए होंगे इनका जो भी PDF है मैं आपको टेलिग्राम में नीचे join हो जाना वहापे मिल जाएंगे ठीक है और अगर screenshot लेकर लिखना चाहाओ तो लिख भी सकते हो कोई doubt हो तो मुझसे पूछ भी सकते हो गुडबाई टेक केर